अभी तो दुर्गा पुजा का सेजन चल रहा है तो मैं फिर एक पंडाल देखने जारी हूं एक दूसरे लोकेशन में और कल का वीडियो अगर आपने देखा होगा तो मैं लेट से निकली थी और जल्दी आगे कि वह आउट एरिया था तो वहां का दो पंडाल छूट गया है तो मैं वहां भी जाओंगी अभी दो पंडाल देके फिन नेक्स्ट एरिया जो मेरे बगल का एरिया है मार्केट वहां पे जाओंगी सुना है बहुत अच्छा चा पंडाल बना है आज इस बार जादा दूर तो नहीं जा पाई जैसे सुरी भूमी वेगेरा बट पास कही चलिए आप लोगों को नेक्स्ट पंडाल दिखाते हैं दूसरे लोकेशन का अच्छा पंडाल दिखाते हैं जाओंगी सुना है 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 जा झाल झाल जाल जा रही हूँ वही पंडाल को देखने चली आप लोको भी दिखाते ही हूँ यहाँ पे बना है actually केदारनाथ तो एक बार तो स्रीफुमे में भी बनाया था एक बार के साथ प्रीवेस एर ही था मुझे नहीं आपक यादा आख है इस बार अपने लोकल अर्या में यह बनाया केदारनाथ तो चली आप लोको भी दिखाते हैं अपने लोको बनाया थादा है कर दो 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 कर दो आपने दो टो आपने अपने। जटाधारी पार्क के पहले मैंने एक पार्क देखा तो हम लोग यहां पर देखने लगे यहां भी बहुत लाइन था क्योंकि यहां का व्यू बहुत अच्छा है आप देख सकते हैं कि बड्स कैसे माइगरेट करकी जगह से दुसरे जगह जाता है विंटर सीजन में यह उसी का थेम यूज किया गया है यह स्नू विगेरा दिखाने कोशिश किया गया थोड़ा सब अच्छा दिखने के लिए बहुत सारा डेकॉरेशन किया ही है तो यह उसी का थेम है गाइस यहां पर मैंने आवाज जो है म्यूट करके रखा हुआ है बैक्राउंड का विकोज यहां पर एक सौंग चल रहा था जिसके कारण कॉपी राइट आया मैंने जब अप्लोड किया तो तो मैंने इसे वापस से फिर डिलीट करके मैं इडिट करके अप्लोड करने जा रही हूं तो इस वज़े से मैंने हटा दिया है सौंग क्या कर सकती हूं कॉपी राइट है तो मुझे हटाना ही पड़ेगा आप देख सकते हैं यह पूरा जो थी में यह पूरा टीशू पेपर सी स्पोंज वेगेरा यहां पर बड्स वेगेरा जो है वही सब दिखा रहा है नीचर इंवाइरमेंट को पॉल्यूट ना करें पिर कहीं मतलब कहा कहां से जो बड्स वेगेरा जो है विंटर सेजन में आते हैं माइग्रेट करके यह उसी थीम को दर्सार रहा है कि बड्स हैं वो बड्स वींटर सेजन में आप यह जो ब्लू और वाइड दीक्र यह इस एक्षुली दिखाने की कोसिस की गई है कि विंटर सेजन में कहां से कहां मतलब बड्स माइग्रेट करती है इस बार सलक्या का जो भी पैंडल था उसमें बहुत धीर था अब बहुत लोगों को अब पता भी चला रहें कि अलावा इस बार में जितना भी पैंडल में गई साथ मॉमी के वज़े से या फिर जो भी कारण हूँ मुझे हर जगा लाइन लगाना पड़ा और जटाधारी में तो इतने दूर सी लाइन था जहां पे आप सुनेहरा डीर को देखे गोल्डेन डीर वहां पे तो जो लाइन था मतलब आप कहने सकते और मैं फिर जो लाइन ने पार फिया आये गा जहां पर आप देखिए गा कि कितना भीड मतलब आप देखिये कैं मैं ज्यादा भीड आपको दिखा लें पाओंगी टाइम में कब से सुरूर की हो काफी पढ़ना सुन्दर ऐसी बज़े से जसमिक कैंटल इदाल में आर्टेन जड़ेक्ट कर्या जड़ी प्राइब लादग की देद दो क्या समय ही जड़ी यह जड़ी कर दो जोल醋 मुड्य कोगो को अजय को है बाल में, ग। जह जह जुग हैं लग मिदन खाया थिज तौ सेयं बढ़ हें रें हिर की टाय हिंदं को जम है को टाइक घरी घ्थर पी यह जुग है चो हला है लग जह जह बाल संग ऑड़ है कर दो. प्राइब कर दो पंडाल देखने जा रहे हैं यहां पर कभी भी आसक मेने दो बार तीन वर मैं गई हूं मुझे कभी भी ऐसा लाइन लगाना पड़ा पहली बार इतना लाइन लगाना पड़ा प्रिविस यह से बहुत ज्यादा अच्छा हुआ और उसके पहले से भी बट यहां पिलाएं यह लाइन स्पीड में था चले जा रहा था तो इसका मतलब मुझे अख्सोस में गाइज यहां का पंडाल बहुत ही अच्छा था बहुत ही सुदर आप देखी रहे हैं जैसा कि यहां का थीम यह है कि आप मतलब जो भी ओर्ट वेगेरा थींगे ओर्ड कंप्यूटर वेगेरा उसको मुझे देखने में ऐसा लगा कि मच्छड वेगेरा डेंगो वेगेरा बनाने का जो डेंगो मच्छड का बनाने कोशिस किया गया है पुरानी चीज से और भी क्या-क्या थीम था मुझे थोड़ा समझने मुस्किल हुआ आप लोग को कुछ अगर समझ में आता है तो इस देख के कमेंट जरूर कीजिएगा और यहां पर मैंने आवाज इस भी हटाया है बिकाज यहां पर बॉलिवूड सॉंग्स का हो रहा था और कोई बच्चे या कोई भी बड़े डांस तो नहीं कर रहे थे पेवाजा बस बज रहा था तो मैंने इस बच्छे से आवाज मैं जरूर बताइए कि एक्शुली यह क्या चीज़ का पंडल है मुझे समझ नहीं आया थोड़ा बहुत मैंने यही देखा कि पुराने चीज़ों को यूज करके यहां पर दिखाया गया है तो आप जरूर कमेंट को भी बताइए अगर आपको कुछ भी आइडिया लगता ह पुरा चीटी है मतलब लग रहा है कि कोई भूतिया टाइप कुछ वैसा है मुझे तो वही लग रहा है मतलब आप फुड़ा समझे और मुझे भी प्लीज कमेंट में बताइए कि मुझे इसको जानना है कि एक्शुली यह क्या था यह क्या थीम तो मुझे तो समझे नहीं आरहा है तो मुझे तो अईच्छली डेक्पराना सिलिंडर पुराना आपका रीउस के लिए यह दिखा रहा हो तो पुराने चक्के पुराने पंके पुराने साइकल मुझे यह री- tau हो मुझे समझ में नहीं आरा है प्लीज अब कमेंट करने तो आप यहां तक अगर देख लिए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो बनाने में बहुत ही मैनत लगता है और प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा और सेर भी कीजिएगा और वीडियो के ऐसा लगा कुछ कमी है तो वो भी प्लीज कमेंट करके बताएग तो आप जादी प्लीज रादी अरादी अरादी आप यहां आप यहांग